यदि आप ALP या फिर NTPC की तैयारी कर रहे हैं तो आपको रेलवे में साइको देना पड़ेगा और आपको साइको के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या-क्या लोग गलतियां करते हैं, उसके बारे में आज बात करेंगे, क्योंकि मैं साइको दिया हूं और क्वालिफाइड भी किया हूं। इसके बारे में मैं डिटेल्स आप लोगों को बता दूंगा, क्या-क्या गलतियां बच्चे करते हैं और क्या-क्या संभावना है, क्या आप करेंगे जिससे आसानी से सिलेक्ट हो पाएंगे। देखिए, पांच सेट पूछा जाता है। पांच में जैसे ब्रिक्स हो गया, फाइंड नाइन हो गया, होम हो गया, मेमोरी हो गई, ये सारे टेस्ट होते हैं। इन सब में पांचों टेस्ट में आपको पास करना ज़रूरी है। अगर पांचों में एक में भी आप फेल होते हैं तो आपको डिस्क्वालीफाइड कर दिया जाता है। इसलिए आपको इसका प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, C B T one qualified करने के बाद सी बी टी टू आप क्वालिफाइड करेंगे, उसके बाद आपका साइको होता है। साइको के लिए टाइम कम मिलता है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा अभी से प्रैक्टिस किए रहेंगे तो ठीक रहेगा। मैं आपको बता दूं, सबसे ज़्यादा जो important है, पहले ऑफलाइन साइको होता था तो बच्चे क्या करते थे, आ, पेन कॉपी लेके आराम से रफ कार्य करते थे, जल्दी जल्दी मतलब प्रैक्टिस कर लेते थे। लेकिन इस समय जो सबसे ज़्यादा important चीज़ है वह ऑनलाइन साइको होता है। तो आपको माउस पर प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा गलती होती है माउस को सेलेक्ट ना कर पाना, माउस को चलाना, तीर इधर से उधर भागने लगती है। जो नए लड़के उनसे बहुत ज़्यादा गलती होती है, क्लिक ही नहीं कर पाते, फेल हो जाते हैं। इसलिए आपको माउस पर टेस्ट देना, साइको टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। तभी आप मोबाइल पर मत दीजिएगा, कंप्यूटर पर टेस्ट दीजिएगा, तभी आपको यह बेनिफिट मिलेगा। नहीं तो आप साइको में डिस्क्वालीफाइड कर दिए, चाहे C B T one, C B T two में कितना भी नंबर आप लाए रहेंगे, लेकिन साइको में अगर आप डिस्क्वालीफाइड हो गए तो आपको बाहर कर दिया जाता है। अब काफ़ी लोग सोच रहे होंगे NTPC में भी साइको होता है, तो मैं बता दूं स्टेशन मास्टर के लिए साइको लिया जाता है, तो आप इसलिए साइको की तैयारी बढ़िया से कर लीजिए। ALP वालों के लिए तो होता ही होता है। चलिए देखिए, सबसे पहले मैं बता देता हूं, जैसे एक मैं फिगर दिखा रहा हूं, इसको आप देख के समझिए थोड़ा सा। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे नंबर दिए रहते हैं, उसमें दिखाया जाता है कि इसमें नाइन है या नहीं है, यस या नो करना रहेगा आपको, है तो यस, नहीं है तो नो करना रहेगा, बस इतना सा करना रहता है। लेकिन टाइम बहुत कम दिया जाता है, जल्दी जल्दी देख के आपके मेमोरी का टेस्ट किया जाता है, इसलिए जल्दी से आपको क्लिक करना होता है। ब्रिक्स के क्वेश्चन दिए जाते हैं जिसमें ईंट रहता है, ईंट गिनना रहता है, मतलब एक ऐसे देखिए फिगर मैं दिखा रहा हूं, इसको दे दिया जाएगा, ऐसा ही दिया जाएगा, फिर पूछा जाएगा कि इसमें कितने ईंट हैं, आपको काउंट करना रहेगा। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता दूंगा। आप सी बी टी टू जब क्वालिफाइड कर लेंगे इसके बारे में मैं डिटेल्स बात करूंगा, लेकिन थोड़ा सा आइडिया इसलिए अभी दे दे रहा हूं कि आपसे अभी से जो है आप लोग माउस की प्रैक्टिस कर लीजिए, दिक्कत नहीं होगी। मेमोरी के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और उसके बाद होम के पूछे जाते हैं, ट्रैक वाले पूछे जाते हैं, कई क्वेश्चन होते हैं। सारा मैं पीडीएफ आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा साइको के, Pilot Surendra Nishad पर जाकर आप लोग वहां से डाउनलोड करके थोड़ा सीख पाएंगे यदि आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो।
तो आप लोग साइको की प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, जितना हो सके उतना। इसमें सिर्फ प्रैक्टिस ही है, कोई दिमाग अलग से लगाना नहीं। आपको मैं बता दूं, कोई भी मतलब दिमाग तो लगाना ही है, ऐसा नहीं बिना दिमाग के नहीं हो पाएगा, लेकिन ज़्यादा मतलब आपको इतना नहीं है कि हमको कैलकुलेशन करना ये सारी करनी, कुछ नहीं, सिर्फ प्रैक्टिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साइको में, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग प्रैक्टिस करिएगा साइको के लिए। तो ये सारी चीज़ें छोटी सी थी, मैं एक दो फिगर दिखा रहा हूँ। देखिए ये एक फिगर मैं दिखा रहा हूँ, इसमें आप लोग काउंट करके बताइए कितने ब्रिक्स दिख रहे हैं। और साथ ही कुछ और भी, जैसे ये जो है सिंपली पूछा जा सकता है, लेकिन फाइंड नाइन वगैरह यहाँ से क्वेश्चन इसमें नहीं पूछा जा सकता, इसलिए नहीं पूछ रहा हूँ। आप ब्रिक्स का यही इसी का क्वेश्चन आप लोग आंसर जो है कमेंट बॉक्स में देंगे तो मैं बता दूंगा कि आप लोग समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं। बाकी कोई सवाल है साइको से रिलेटेड आप लोग कमेंट करेंगे, मैं बताने की कोशिश जरूर करूंगा। धन्यवाद।